रियालिटी शोओ खत्रों के खिलारी सीजन 10 की कंटेस्टेंट तेजस्वी प्रकाश आई दिन किसी ना किसी वज़े से सुर्खियों में रहती है वल पिछले दिनों जहां वो रोहिच शेटी से पड़ी फटकार को लेकर चर्चा में आई थी तो वहीं आप सोशल मीडिया पर शोओ के अपकमिंग एपिसोड का एक ऐसा वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें तेजस्वी फूट फूट का रोती नजर आ रही है जी हाँ अब वैज़े तो शोओ में तेजस्वी प्रकाश अपने भोलेपन और बहतरीन टास्क परफॉर्मेंस से सभी का दिल जीत रही है इसके अलावा शोओ में रोहिच शेटी के साथ उनकी मस्ती भी लोगों को पसंद आती है लेकिन डर और खत्रों का सामना करने के इस पूरी डीटेल में हम आपको बताते हैं दरसल शोओ के अपकमिंग एपिसोड के इस प्रोमो में दिखाया गया है कि रोहिच शेटी तेजस्वी को एक फैसला लेने को कहते हैं हालनकि इस प्रोमो में यह तो नहीं दिखाया गया कि आखिर वो किस फैसले की बात कर रही है ल चुकि इस प्रोमो के अगले हिस्से में काफी मसेदार पार्ट दिखाया गया। आगे प्रोमो में रोहित तेजस्वी को अपने पास बुलाते हैं और उन्हें एक बॉक्स में रखी चीज को टच करने को कहते हैं। हाला के बॉक्स में रखा ये अब्जेक्त तेजस्वी को दिखाय नहीं देता वगर सारे कंटिस्वी पर ये प्रांक करते हैं और फिर सभी ठहा के लगा कर हसते हैं। हैना मज़ेदार वाक्या लेकिन अगर बात करें तेजस्वी केस ब्रेकडाउन की तो स्पॉट बोई से बातचीत में अपने शो के एक्सपीरियंस के बारे में बात करते हुए तेजस्वी ने कहा है कि एक टास के दौरान उनकी आंख में मेजर इंजरी हो गई थी जिसके दा फैसला लेने को कहा गया इस इंट्यूवी में तेजस्वी कहती है इत वस अनमेजिंग एक्सपरियंस शूटिंग अल्देस्टश्टिंग आर इस इंड्यूजब्स ब्लूर्ड वेसल्स बॉस्टिंग तो तेजेश्टिंग अल्योर प्रेंट वेच्टिंगों ड्टी द तेजस्वी यहां किस चोट की बात कर रही है यह जानने के लिए हमें आने वाला एपिसोड देखना होगा लेकिन एक बात तो साफ है कि तेजस्वी को यू रोता दे कि उनके फैंस को बिलकुल अच्छा नहीं लगेगा अब अगर यह वीडियो आपने भी देखा है तो इस व